सो हेलो मेरे भाई लोग welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. Noah ship one piece के वर्ल्ड में one of the biggest mystery में से एक। आखिर इस शिप का काम क्या है? आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। अब यार देखो, जिस किसी ने भी फिशमैन आइलैंड आर्क अच्छे से देखा है, उसको पता चल चुका होगा मैं किस शिप की बात कर रहा हूँ। ये शिप, और ये शिप कितना ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, कितना ज़्यादा बड़ा है, प्लस ये क्या नहीं कर सकती और क्या क्या चीज़ें कर सकती है, इसका नजराना हमें फिशमैन आइलैंड आर्क में दिखने को मिल गया था। वैसे ये शिप जिस हिसाब से साइज़ में है, इसको सी किंग सी खींच सकते हैं, और ज़मीन में तो नहीं चलती है, अगर ये ज़मीन में चलती तो जायंट्स खींचते। अब हाँ देखो, हमें फिशमैन आइलैंड आर्क में ये बताया गया था, ये शिप एंशिएंट हिस्ट्री से बिलोंग करती है, प्लस इसका अभी तक काम नहीं आया है, जब ये काम आएगा तो इसको काम दिया जाएगा। अब इस शिप का काम क्या हो सकता है, हम लोग इस वीडियो में थोड़ा प्रेडिक्शन बाजी करेंगे। अब देखो, जब मैं इस शिप के बारे में थोड़ा इंटरनेट में खोज रहा था तो मेरे को कुछ ऐसा पता चला जो शायद से तुमको पता नहीं होगा। ये शिप का इतिहास भी किसी माइथोलॉजी से उठाया गया है। जिस तरह से मैंने फ्लोरियन ट्रायंगल पे वीडियो बनाया था, अगर तुम सबने वो वाला वीडियो नहीं देखा है, इसका हिस्ट्री मैंने बताया था और ओडा ने किस हिसाब से इसको कौन से माइथोलॉजी से उठाया है वो चीज भी मैंने बता रखा है, तो तुम लोग जाके ये वाला वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो। बात करें अगर मैं नोआ शिप की, तो भाई जिस तरह से इसका नाम है, इसको सीधे सीधे बाइबल से उठाया गया है। अब हाँ देखो, मैंने बाइबल रीड नहीं की है, मैंने बस जो इंटरनेट में थोड़ा मैंने खोजा था तो मेरे को जो है पता चला कि बाइबल में कोई पुराने जमाने की कहानी बताई गई है, जहां पे जब अर्थ में प्रलय आने वाला होता है तो उस वक्त जो ईश्वर है वो किसी तरह से एक नोआ नाम का एक इंसान होता है, उसको जो है बोलते हैं एक बहुत बड़ा शिप बनाने के लिए, जहां पर दुनिया भर के जीव जंतु उस शिप में आ जाए और इससे क्या हो, ह्यूमैनिटी बच सके, जो प्रकृति के जो जीव जंतु है वो लोग बच सके। और वो जो नोआ नाम का जो इंसान होता है वो यही करता है, वो एक बहुत बड़ा शिप बनाता है और वो शिप बनाने के बाद जब प्रलय आता है तो सारे जीव जंतु जो है उस शिप के अंदर चल जाता है, साथ में नोआ और उसका परिवार भी चल जाता है। और फिर बहुत बड़ा तूफान आता है, बहुत बड़ा बाढ़ आता है, जिसमें पूरा जो अर्थ है उस स्टोरी के हिसाब से पूरा पानी से ढक जाता है बहुत टाइम तक। और फिर उसके बाद पानी का धीरे धीरे जो लेवल है वो घटने लगता है और फिर दोबारा से यार जीव जंतु जीना स्टार्ट कर देते हैं। अब हाँ देखो, वो इतने महीने तक जिंदा कैसे थे बिना खाए, मेरे को ये बात नहीं समझ में आया, लेकिन वो एक स्टोरी है तो मेरे को फर्ज बनता है कि मैंने बता दिया। अब देखो, ये चीज सिर्फ बाइबल में नहीं है, हमारे हिंदू पुराणों में भी ऐसा कुछ स्टोरी बताया गया। अब देखो, मुझे भगवान विष्णु के मत्स्य रूप वाले पुराण के बारे में ज्यादा कुछ नहीं पता है, मैंने रीड नहीं किया है, लेकिन वहां पर भी ऐसे ही कुछ सिमिलैरिटी वाला स्टोरी है। वहां पर भी ऐसे ही शिप बनाया गया था और वहां पर दुनिया भर के जीव जंतुओं को भी रखा गया था, जिससे जब प्रकृति में प्रलय आया था तो ह्यूमैनिटी बच सके। और यहाँ पे इंसान ही नहीं जानवर भी बचे थे। अब जब काफी ज्यादा मात्रा में बाढ़ आता है, पानी का स्तर बढ़ जाता है, तो भगवान विष्णु जो है वो एक मछली का अवतार लेते हैं जिसे मत्स्य अवतार कहा जाता है, और उस शिप को जो है डूबने से बचाते हैं। लेकिन एक बात मैं बताता हूँ, ओडा ने नोआ शिप का इंस्पिरेशन हमारे पुराणों से नहीं लेकर के ये एक्चुअली बाइबल की स्टोरी से लिया गया है। क्यों मैं बताता हूँ, क्योंकि उस स्टोरी में जो बुढ़ा था जिसने शिप बनाया था उसका नाम नोआ था, और ओडा ने क्या किया, वही नाम इस शिप को दिया है। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा कि आगे क्या होगा, फिर क्या ऐसा होगा कि one piece में पूरा चारों तरफ पानी भरने वाला है जहां पर ये शिप में लोग जो है अपनी जान बचाने के लिए आएंगे। तो देखो मैं एक बात कहना चाहूंगा, ये शिप कितना बड़ा है मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है, बहुत ही ज्यादा बड़ा है। प्लस यहाँ पर बहुत सारे लोग आ सकते हैं, जायंट्स तक आ सकते हैं यार, और सी किंग इसे खींचते हैं, मतलब तुम समझ रहे हो ना। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि फ्यूचर में इसका काम क्या होगा। देखो अकॉर्डिंग टू किंग नेपच्यून उसका काम अभी तक आया नहीं है, लेकिन फ्यूचर में इसको काम दिया जाएगा, और जब इसको काम दिया जाएगा भाई ये शिप अपना काम करेगी। लेकिन क्या हो सकता है, मेरे को जहां तक लगता है, याद है वो सार्ले की भविष्यवाणी, लूफी फिशमैन आइलैंड को डिस्ट्रॉय करेगा। यहाँ पर मुझे जहां तक लगता है लूफी फिशमैन आइलैंड को डिस्ट्रॉय नहीं करेगा, एक्चुअली में लूफी रेड लाइन को डिस्ट्रॉय करेगा। और अगर तुम्हें नहीं पता तो मैं जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि रेड लाइन के एकदम नीचे फिशमैन आइलैंड भी है। तो यहाँ पर ज्यादा चांसेस ये निकल के आता है कि जब रेड लाइन डिस्ट्रॉय होगा तो ऊपर से पत्थर वगैरह बहुत कुछ गिरेगा, जिस वजह से फिशमैन आइलैंड भी टूटेगा। प्लस जब रेड लाइन डिस्ट्रॉय होगा उस वक्त क्या होगा, चारों तरफ के जो सीज हैं वो आकर के एक जगह पे मिलेंगे, जिसे फिर बाद में ऑल ब्लू कहा जाएगा। और जो चार अलग अलग समुंदर है वो जब एक जगह पे आकर के मिलेंगे तो इससे काफी ज्यादा ये पॉसिबिलिटी निकल के आता है कि इससे भारी मात्रा में सुनामी आएगा, प्लस तूफान भी आ सकता है। और इतना ज्यादा बाढ़ की तरह पानी आने से क्या होगा, बहुत सारे आइलैंड्स हो सकता है डूब भी जाए, और फिशमैन आइलैंड तबाह होगा, ये बात तो कंफर्म हो चुका है उस भविष्यवाणी के जरिए। तो यहाँ पर हो सकता है कि जो अपना लूफी है, जो कि अभी का टाइम पे उसके डेविल फ्रूट के अवेकनिंग की वजह से जॉय बॉय है, यहाँ पर ये निकल के आ सकता है कि नोआ शिप का काम ही यही हो, एंशिएंट वेपन पोसाइडन की मदद से कि जो भी प्रजातियां हैं, क्योंकि one piece के वर्ल्ड में अलग अलग प्रजातियां, यहाँ पे जायंट से लेके फिशमैन से लेके अजीबोगरीब जानवर भी हैं और इंसान भी है, तो हो सकता है कुछ आइलैंड्स भी डूब जाएं, फिशमैन आइलैंड तो तबाह हो जाए। अब देखो फिशमैन जो है वो पानी में रह सकते हैं, लेकिन फिशमैन को भी तो बचाना होगा, क्योंकि अचानक से जब भाई वो आइलैंड डिस्ट्रॉय होगा ना तो सब एक साथ भाग नहीं सकेंगे। तो हो सकता है कि उन्हें भी उस शिप के जरिए ही बचाया जाए और एक सेफ जगह पे ले जाया जाए। और यहाँ पर यह भी हो सकता है कि फिशमैन को बचाने के साथ साथ और भी प्रजाति के जो लोग होंगे उन्हें भी बचाया जा सकता है इस शिप के जरिए। Because at the end one piece में क्या होगा, एक बहुत बड़ा वॉर होगा जहां पे आखिरकार अपना जॉय बॉय ही जीतेगा, और इस वॉर में ना बहुत ज्यादा खून खराबा होगा, बहुत सारे लोग मरेंगे, लेकिन लास्ट में जाकर के जॉय बॉय अपना प्रॉमिस पूरा करेगा। खैर देखो मेरे हिसाब से ऐसा हो सकता है। अब तुम सबका क्या मानना है जरा कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना, मैं तुम्हारे कमेंट्स का इंतजार करूंगा। प्लस वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक मार दो यार, प्लस अगर तुम इस चैनल पर घूमते घामते नए आ गए तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।